Hello and welcome to dev job alerts. दोस्तों, आपके लिए काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट यहाँ पर देखने को मिल रही है। म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड, यानी कि ये है ordnance factory के तहत आता है, जिसमें आप देख सकते हैं ये महाराष्ट्र से भा, bhandara जो कि वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ आपको देख सकते हैं engagement of the D B W personnel A O C P trade वालों के लिए टेन्योर बेसिस पे वैकेंसी रिलीज़ की गई है। ठीक है, एडवर्टीजमेंट नंबर आप देख सकते हैं G A oblique higher oblique A O C P oblique one fifty two oblique zero two oblique twenty twenty four, जिसमें आप देख सकते हैं एन सी वी टी वालों के लिए काफ़ी अच्छा मौका देखने को मिल रहा है। एन ए सी सर्टिफिकेट या एन टी सी सर्टिफिकेट है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो ए ओ सी पी ट्रेड वाले जो हैं इनके लिए वैकेंसी निकाली है डी बी डब्ल्यू, जो कि डेंजर बिल्डिंग वर्कर के तौर पे रिक्रूटमेंट देख सकते हैं टेन ईयर बेसिस पे एक साल के लिए, एक्सटेंडेबल कर सकते हैं चार साल तक के लिए। देख सकते हैं नेम ऑफ the post मैंने आपको बता दिया है। पे एंड अमोलमेंट्स की बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ प्लस डी ए भी आपको डी एन एस अलाउंस भी मिलता है। स्किल लेवल जो है स्किल्ड लेवल का होता है, ठीक, जिसमें आपके लिए टोटल वैकेंसी टेबल वन में दे रखा है अट्ठावन वैकेंसीज है। जनरल की बीस है, O B C non criminal layer fifteen, S C की एट, एस टी की सेवन और ई डब्ल्यू एस की सेवन। एक्स सर्विसमैन के लिए भी हॉरिजॉन्टल एट वैकेंसीज अवेलेबल है। टेबल टू में अगर बात की जाए तो आपके लिए हंड्रेड वैकेंसी है, forty four general, twenty seven O B C, S C ten, nine है एस टी की, टेन है ई डब्ल्यू एस और टेन है एक्स सर्विसमैन के लिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं N A C N T C certificate issue by N C V T, ठीक, जिसमें A O C P trade who are trained in और ordnance factory में है under the erstwhile ordnance factory board under munition आपका एम I L जो दे रखा है India limited, having the training experience military munition, उनके लिए टेबल वन वाले भर सकते हैं। और सेकंड यहाँ पर ये भी दिया गया है या फिर कि जिनके पास पॉजेसिंग एन ए सी या एन टी सी सर्टिफिकेट है issue by the N C V T द्वारा और A O C C P trade government या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हैविंग एफिलिएटेड है इनके पास में, तो ये भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, मतलब आपको मिला हुआ है certificate N T C, N A C या प्राइवेट से, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Merit list will be prepare trained in A O C P ordnance factory and other institution. ठीक है, अब बात कर लेते हैं आपके टेबल बी के ऊपर, जिसमें एन ए सी या N T C certificate issued by the वही एन सी वी टी दे रखा है, जिसके पास में ए ओ सी पी ट्रेड है, अप्रेंटिस ट्रेनिंग के तौर पर जो है यहाँ पर कर रहे हैं, किससे ट्रेनिंग ली है, ये एम I L से कर रखी है, तो हैविंग the experience अगर आपके पास में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से पैंतीस साल तक की एज they रखी है, पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस तक, मतलब पंद्रह जुलाई तक ये रहने वाला है। जिसमें आपके लिए एस सी एस टी के लिए पाँच साल रिजर्वेशन, ओ बी सी के लिए तीन साल और एक्स सर्विसमैन के लिए Military service plus three year दे रखा है। एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं है, तो ठीक है, ये भी जीरो जीरो दिया हुआ है। तो बढ़िया बात है दोस्तों, आपके लिए अच्छा मौका है। How to apply कैसे करना है, तो candidates are required to download the print out application form और uh, सब कुछ ब्लॉक लेटर में भरा होना चाहिए, ठीक है। और इसी के साथ ही सेपरेटली आपको uh, जो टेबल ए या table B as per the eligibility भरना होगा। Then यहाँ पर आपको देखना है कि जो एनवलप है उसके ऊपर आपको एप्लीकेशन फॉर the post जैसे डी बी डब्ल्यू दे रखा है, A O C B trade tenure against, ये सब कुछ है, ठीक है। ये पूरा का पूरा मैं आपको वैसे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। तो application along with the necessary enclose करना है, दो extra passport size self attested photo back में लगाने हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो एड्रेस दिया है, the chief general manager ordnance factory Bhandara और डिस्ट्रिक्ट भांडारा महाराष्ट्र, पिन कोड आपका four four one nine zero six, ये मिल जाएगा। वैसे आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे ये पूरा नोटिफिकेशन मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। क्लोजिंग डेट आपकी पंद्रह जुलाई दो हज़ार चौबीस तक दे रखा है। रिम्यूनरेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, विल जो remuneration will be paid rate of the one out of thirty the pay of basic relevant to pay scale जो रहता है। साथ ही D N S allowance work of eight hour a day रहने वाला है। सेंट्रल डी ए भी आपको यहाँ पर एप्लीकेबल है, हाउस रेंट मिल जाता है। और साथ ही यहाँ पर दे रखा है एनुअल इंक्रीजेस तीन परसेंट के साथ में आपका बेसिक पे बढ़ेगा सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस के आधार पर, और परफॉर्मेंस और सब कुछ यहाँ पर रहता ही है। तो काफ़ी अच्छा अलाउंसेस भी आपको दे रहे हैं। Job specification manufacturing and handling of explosive और हैजार्डस केमिकल्स, इसका ये काम रहने वाला है। सिलेक्शन मोड की अगर बात करें तो सिलेक्शन आपका दो दो चीज़ें मैटर करती है, एक तो आपका मार्कशीट में मार्क्स कितने हैं और दूसरा आपका ट्रेड टेस्ट होगा। अब ट्रेड टेस्ट जो होगा वो आपका ordnance factory Bhandara trade test practical test होगा, आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। और आपके merit list will be based on the combined marks secure जो होंगे उस आधार पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। वेटेज जो रहेगा वो N C V T exam and trade test दोनों का रहेगा एट्टी एंड ट्वेंटी परसेंट। और कैटेगरी कैंडिडेट्स जो रहेंगे वो qualify the N C V T trade test, call for the document verification, जो ये दोनों टेस्ट को पास कर लेगा बस उनको ही डॉक्यूमेंट के लिए भेजा जाएगा मेरिट लिस्ट के आधार पे। और कंबाइंड मेरिट लिस्ट यहाँ पे प्रिपेयर की जाएगी for the trained A O C P ordnance factory and other institute application against the table A vacancy. तो आपको क्लियरली समझ में आ गया है ना, बाहर वाले और अंदर वाले दोनों के लिए अच्छा मौका है। पर जो जनरल कंडीशन दे रखी है, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लगानी है, सारे डॉक्यूमेंट की लगानी, कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है, है ना। और इसके अलावा आपको दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो सब कुछ सबमिट कर देना है। मैंने सारी चीज़ें आपको पढ़ के एक ही बार में सीधे सीधे बता रहा हूँ, ठीक है। और भी कोई queries आती है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर बिल्कुल एग्जैक्ट डालना है, बिल्कुल इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। एड्रेस पे आपका समय से पहले पहुंच जाना चाहिए। अदर बेनिफिट्स भी आपको यहाँ पर दे रखे हैं, वो आप सारी देख सकते हैं आपके हिसाब से। और जो आप देख सकते हैं प्रमोशंस, ओ टी, लोन्स और इंटरेस्ट, मेडिकल फैसिलिटी, कंट्रीब्यूटी contingency, school reimbursement, L T A और सबको सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएगी, इतना मैंने आपको बता दिया है, ठीक। और इसके अलावा भी क्वेश्चन और सब कुछ आपका रिलेवेंटली ये सारी चीज़ें दे रखी है, ठीक। और इसके अलावा भी आपको यहाँ पे ordnance factory जहाँ पर भेजा जा सकता है तो ये भी सारी चीज़ें मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो फ़ोटो लगा देना है, जो भी है डिटेल आपकी यहाँ पर भर देनी है। कंप्लीट फॉर्म यहाँ पे अवेलेबल है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, पी डी एफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आप अप्लाई करने वाले हो या नहीं हो बिल्कुल बता दें, यहाँ पे और भी आपको फॉर्म्स दे रखे हैं एज it is यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। तो I hope कि ये वैकेंसी आपको हेल्पफुल रहेगी और अगर अच्छी लगे तो बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। जय हिंद, जय भारत।